आखिरकार भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के पांच बाहुबलियों को सियासत से दूर कर दिया, फुल प्रूफ प्लान पर काम किया और बाहुबली नेताओं का काम तमाम कर दिया। जी हां, योगी सरकार ने जहां विरोधी दलों के बाहुबली नेताओं को बुलडोजर नीति अपनाकर ध्वस्त किया, तो वहीं BJP ने अपने बाहुबली नेताओं को रन आउट कर दिया। शुरुआत कैसरगंज सीट से कई बार के सांसद बृजभूषण शरण सिंह से करते हैं। बृजभूषण शरण सिंह का देवी पाटन मंडल में दबदबा है, लेकिन BJP हाईकमान ने बृजभूषण शरण सिंह का टिकट होल्ड करके संदेश दिया है कि अब दबदबा नहीं चलेगा, अब तो सिर्फ कमल निशान और मोदी का नाम चलेगा। फिलहाल बृजभूषण शरण सिंह अब ऐसे गीत और शायरी गुनगुनाकर दिन वापस आने का इंतजार कर रहे हैं। वहीं चर्चित बाहुबली धनंजय सिंह का हाल देखिए। टेक्निकल रूप से धनंजय सिंह BJP में थे, जौनपुर सीट से चुनाव लड़ने का सपना देख रहे थे, लेकिन अब चुनावी मैदान से बाहर हो गए हैं। धनंजय सिंह को अदालत ने सात साल की सजा सुनाई है, वो इस वक्त जेल में। अब बात करते हैं बाहुबलियों के बाहुबली रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया की। राजा भैया ने राज्यसभा चुनाव में BJP को वोट दिया और दिलवाया भी, लेकिन लोकसभा चुनाव में सीट शेयरिंग पर राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल की बात नहीं बन पाई है। जनसत्ता दल के सामने एक तरफ कुआं है, दूसरी तरफ खाई है। बात करते हैं माफिया डॉन ब्रजेश सिंह की। मुख्तार अंसारी को लेकर ब्रजेश सिंह को सियासी तौर पर खूब कैश किया जाता है, लेकिन माफिया डॉन ब्रजेश सिंह पद और ओहदे से महरूम है। वैसे ब्रजेश सिंह ओपी राजभर की पार्टी सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी से अफजाल अंसारी के खिलाफ गाजीपुर सीट से चुनाव लड़ने का ताना बाना बुन रहे थे, लेकिन BJP ने ओपी राजभर को सिर्फ एक सीट देकर ब्रजेश सिंह को शांत कर दिया। वहीं अयोध्या की गोसाईगंज सीट से सपा विधायक अभय सिंह को भी BJP ने अंबेडकर नगर से चुनाव लड़ाने का सपना दिखाया। अभय सिंह ने राज्यसभा चुनाव में पार्टी लाइन से हटकर क्रॉस वोटिंग भी की, लेकिन अभय सिंह टिकट के लिए दौड़ लगा रहे थे, लेकिन पिच पर ही रन आउट हो गए। अंबेडकर नगर का टिकट बीएसपी छोड़कर भाजपा में शामिल हुए रितेश पांडे ने झटक लिया। फिलहाल लोकसभा चुनाव से पहले बाहुबलियों की बैंड बज चुकी है। BJP ने ऐसी कमर तोड़ी, बाहुबली दुहाई सरकार दुहाई सरकार कर रहे हैं। अब देखना है कौन बाहुबली सरकार से बगावत करने का मादा रखता है और चुनाव मैदान में ताल ठोकता है। वैसे बाहुबलियों का अपना अलग इतिहास है, बगावत उनकी रगों में है। Bureau report, India voice.